तीज त्योहारों पे मीठा खाने का मन किसका नहीं करता। तो इस फेस्टिव सीज़न में घर पर ही बनाए आसानी से सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स के साथ ये काजू कतली टेस्टी इतनी और प्योर भी। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि काजू कतली बनाने में तो बहुत मेहनत लगने वाली है, तो ये गलतफहमी अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दें। काजू कतली बनने में सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट लगने वाले हैं, आसानी से बन जाएगी और घर में सबको बहुत पसंद आएगी, मेरी गारंटी है। तो चलिए बिना किसी देरी के बनाते हैं काजू कतली। इसे बनाने के लिए हमें लेने हैं एक कप काजू। काजू बिल्कुल साफ़ सुथरे होने चाहिए। इसे मिक्सी ब्लेंडर में डाल के पल्स पे ब्लेंड करेंगे, मतलब रुक रुक कर ब्लेंड करेंगे, एक ही बारी में नहीं करना है। पेस्ट नहीं बनानी, पाउडरी फॉर्म में बनाना है। तो देख सकते हैं आप, बिल्कुल इस फॉर्म में होना चाहिए, बिल्कुल फाइन पाउडर की तरह। अब एक बड़ा बाउल लेंगे, उस पर रखेंगे छन्नी और जो हमने पाउडर बनाया था उसे छान लेंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ के साथ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन भी प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। जो काजू का पाउडर था वो अच्छे से छन चुका है, आप देख सकते हैं। अब क्या करना है, चाशनी बनानी है। एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे आधा कप चीनी और एक चौथाई कप पानी। पानी जो हो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ना ठंडा ना गर्म। फ्लेम को लो रखना है और कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। जैसे ही चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, बिल्कुल भी इसे नहीं छोड़ना है, आप कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। उसके बाद हमें क्या करना है, एक तार की चाशनी बनानी है। चीनी के डिज़ोल्व होने के दो तीन मिनट बाद आप देखेंगे थोड़ा सा मिक्सचर जो है वो थिक होने लगेगा। जो शुगर सिरप है थोड़ा सा फिंगर और थंब के बीच में चेक करेंगे कि एक तार की चाशनी बन रही है। अगर बन रही है तो इस टाइम पे कैश्यू पाउडर, जो हमने काजू का पाउडर बनाया है वो डाल देंगे और कंटिन्यूसली स्टर करेंगे। फ्लेम को लो ही रखेंगे, अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर देंगे ताकि वो कंबाइन अच्छे से हो जाए और कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है, वो तो आपको पता ही है। ये जो काजू कतली आप घर पे बनाएंगे वो आपको आधे रेट में पड़ेगी घर पे और साथ के साथ बिल्कुल प्योर होगी। जो आप बाज़ार से काजू कतली ख़रीदते हैं ना, तो कभी-कभी वो क्या करते हैं, कॉस्ट कम करने की वजह से या तो मूंगफली मिक्स कर देते हैं या फिर खरबूजे की गिरी। तो ये बात तो बिल्कुल भी सही नहीं है। काजू कतली का मतलब ही है काजू से बनी हुई बर्फ़ी। जैसे ही आप देखें कि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से आपस में मिक्स हो चुके हैं और एक स्मूथ टेक्सचर क्रिएट हो गया है, तो इस टाइम पे हम डालेंगे आधा टीस्पून घी, साथ ही साथ डालेंगे वन फोर्थ से भी आधा इलायची पाउडर यानी कि वन एट टीस्पून। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा काजू कतली में। लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है ताकि एक स्मूथ कंसिस्टेंसी क्रिएट हो जाए, बिल्कुल इसी प्रकार जैसे मैं इस वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, फ्लोई।
और थोड़ी सी इकट्ठी होनी शुरू हो जाएगी तो इस टाइम पे फ्लेम ऑफ कर देंगे। एक बटर पेपर लेंगे, उसे अच्छे से घी से ग्रीस करेंगे और जो मिक्सचर हमने बनाया है वो सारा का सारा उस पर डाल देंगे। ये जो मिक्सचर है अभी बहुत गर्म है तो इसे स्पैचुला की मदद से फोल्ड करना है ताकि एक सॉफ्ट डो में क्रिएट हो जाए। अगर आपको लगे कि ये चिपक रहा है तो थोड़ा सा घी इसमें ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल ज़रा सा, ताकि ये ग्रीस हो जाए। ये तकरीबन पाँच मिनट के लिए आपको फोल्ड करना है स्पैचुला की मदद से, ताकि ये थोड़ा ठंडा भी हो जाए और एक सॉफ्ट डो में बदल जाए। बिल्कुल रेडी है ये डो। हाथों को अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। जो काजू मिक्सचर है वो बटर पेपर से उतार लेंगे और हाथों में रोल कर लेंगे, बिल्कुल आटे की लोई की तरह। दो सेम साइज़ के बटर पेपर कट करेंगे, एक रखेंगे बेस में, उसे घी से अच्छे से ग्रीस करेंगे। जो डो हमने तैयार किया था उसे इस पे रखेंगे और अच्छे से हाथ से दबा के फैलाएंगे। फैलाने के बाद जो दूसरा बटर पेपर है वो इस पे रखेंगे और बेलन की मदद से इसे हल्के हाथ से बेल लेंगे। जितनी थिकनेस काजू बर्फ़ी की होती है उतनी रखेंगे। जो ऊपर बटर पेपर मैंने लगाया है वो ऑप्शनल है, आप वैसे भी बेलन की मदद से बेल सकते हैं। जो बटर पेपर मैंने लगाया था वो इसलिए लगाया था ताकि जो हमारा डो है बहुत स्मूथ तरीके से बेले। आप चाहें तो बेलन की मदद से डायरेक्ट भी इस पर बेल सकते हैं। और देखिए सारी जो साइड्स हैं वो इक्वली होनी चाहिए, कोई भी जगह मोटी पतली नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल मार्केट स्टाइल काजू कतली के लिए मैं यहाँ पे लगा रही हूँ सिल्वर वर्क, ये आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा। अब मैं इसे डायमंड की शेप में कट कर लूँगी स्केल की मदद से। स्केल मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था, उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ। डायमंड की शेप देनी है आपको, पहले स्ट्रेट कट करना है और फिर डायगनली कट करना है। बहुत ही आसान है ये kaju katli banana, एक तो सस्ती की सस्ती और खाने में इतनी प्योर और टेस्टी कि सब खाते ही रह जाएंगे। एक बार जो आपने बना ली तो बार-बार बनाने का मन करेगा। मेरी मानिए बहुत कम टाइम में ये काजू कतली तैयार हो जाती है, तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता ही है। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। अगर आप कोई और ऐड ऑन करना चाहते हैं इस kaju katli recipe में, वो भी मुझे लिख के बताइएगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया इंस्टेंट बनने वाली टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.